हम बाबा साहब को नहीं छोड़ सकते। बाबा साहब को पहले हम Mayawati जी के साथ देखते थे, अब हम दूसरी पार्टी को देखेंगे।
एक ही पीड़ा है कि बहन कुमारी Mayawati केवल ट्वीट करती हैं और एरोप्लेन से उतरकर कहीं अपने मंच पे आ जाती हैं।
ये ना तो रोड शो कर रहे हैं, ना किसी को समाज को साथ लेके चल रहे हैं, ना किसी के पास आते हैं ना जाते हैं, अपने घर में बैठी है Mayawati.
जगह जगह बीएसपी जो हारी है वो अपने करतूतों के कारण हारी है। उनकी टीम अच्छी नहीं थी, उनका कैडर अच्छा नहीं था, उनकी सोच अच्छी नहीं थी।
समाज को तो छोड़ नहीं सकते भाई, अब बीएसपी को छोड़ के भीम आर्मी में चले जाएंगे।
कार्यकर्ता ने कुछ ना कुछ Mayawati ने कुछ नहीं करा, वो रोड पे नहीं उतरी, ना इन्होंने कोई एक भी मीटिंग करी, ना ही कुछ रोड शो करा।
बहन जी बहुत साफ सुथरी राजनीति करती हैं, बहन जी कानून में आस्था रखती हैं, संविधान में आस्था रखती हैं।
Chandrashekhar तो खाली वोट काटने के लिए, Chandrashekhar अच्छा आदमी नहीं है।
कि मुझे जाते देख किनारे पे मकान मत बना लेना, समंदर हूँ लौट के आऊँगा।
jai bhim साथियों, आप सभी को पता भी हाल ही में लोकसभा चुनाव का परिणाम आप लोगों के सामने आया है, जिसमें आपने देखा होगा Azad Samaj party के राष्ट्रीय अध्यक्ष Chandrashekhar आजाद ने नगीना से ऐतिहासिक जीत हासिल की है। अब वो वहां से सांसद बन गए हैं। वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश की चार बार की मुख्यमंत्री बहन कुमारी Mayawati जी की पार्टी बीएसपी ने 80 लोकसभा सीटों में से एक भी सीट पर जीत दर्ज नहीं की है। इस समय हम गाजियाबाद में है। लगातार सोशल मीडिया पर एक बहस छिड़ी हुई है कि बहुजन का नेता कौन और क्यों। अब देखिए समाज के कुछ लोग बड़े से बातचीत करते हैं कि बहुजन का नेता कौन है और क्यों है। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम महेश कुमार है।
महेश जी, आप मुझे एक बात बताइए, आप उम्रदार व्यक्ति हैं, लगातार आप देश की, उत्तर प्रदेश की राजनीति देख रहे हैं। चार बार की मुख्यमंत्री बहन कुमारी Mayawati की पार्टी बीएसपी आज एक भी लोकसभा सीट नहीं जीत पाई है, क्या कारण लगता है?
अब क्या बता सकते हैं जी, इसमें कोई ये जन सैलाब है उनके साथ नहीं है, इसलिए नहीं जीत पाई है।
लेकिन एक समय पर जन सैलाब था तब चार बार मुख्यमंत्री बना दिया।
हाँ हाँ।
अब जन सैलाब साथ नहीं है तो कमी किसकी है? समाज की कमी है या खुद बीएसपी पार्टी की कमी है?
खुद बीएसपी पार्टी कमी है जी। ये ये ना तो रोड शो कर रहे हैं, ना किसी को समाज को साथ लेके चल रहे हैं, ना किसी के पास आते हैं ना जाते हैं, अपने घर में बैठी है Mayawati.
क्या कमी है? शिकायत भी आप लोगों को उनसे?
हाँ, शिकायत भी है, जब वो आएंगे ही नहीं किसी के पास तो वोट कौन देगा उनको।
आप लोगों ने इस चुनाव में बीएसपी को वोट दिया होगा?
बिल्कुल बीएसपी को वोट दिया है।
पिछले चुनाव में बीएसपी को वोट दिया होगा?
हर बार जब से वोट जब से वोट बनी है तब से बीएसपी को ही वोट दिया है।
अब एक तो है एएसपी, एक है बीएसपी।
बीएसपी को वोट दिया है, बहुजन समाज पार्टी को वोट दिया है।
वही तो मैं अब आगे सवाल जो पूछ रहा हूँ। अब है एक Azad Samaj party, एक है बहुजन समाज पार्टी।
हाँ,
अब आने वाले जो चुनाव होंगे, चाहे वो विधानसभा चुनाव हो चाहे लोकसभा चुनाव हो, जैसे मैं पहले भी यहाँ तमाम लोगों से बातचीत करके गया हूँ, तो कुछ लोग ना बहन जी का साथ छोड़ने को तैयार हो गए हैं अब।
जी जी। अब क्यों ना हो, जब वो रोड शो ही नहीं करती, किसी के पास आती ही नहीं, किसी के पास अपना कैंडिडेट ही नहीं भेजती है, कैंडिडेट भेजती है तो वो ऐसे ही आते हैं, रुक के सुख के चले जाते हैं, ना बात करते हैं, ना कोई भाषण देते हैं, ना कोई किसी की सेवा करने के लिए कोई बात करते हैं, तो फिर उनको कौन वोट देगा।
तो फिर मुझे आप एक बात बताइए, अब साथ तो आप लोग छोड़ रहे हैं, आप भी छोड़ रहे हैं, तो जा कर रहे हैं, जा कर रहे हैं फिर
बिल्कुल छोड़ना पड़ेगा। अब देखेंगे अपना भीम आर्मी में जाएंगे और क्या।
अब भीम आर्मी में जाना पड़ेगा।
समाज को तो छोड़ नहीं सकते भाई, अब बीएसपी को छोड़ के भीम आर्मी में चले जाएंगे।
हम्म। मतलब पाला बदल लेंगे इस बार।
और क्या।
लेकिन मुझे आप एक बार बताइए, क्या पता कि तमाम कारण हो बहन जी के चुप रहने के। जब अच्छा समय था तब तो आप लोगों को, आप लोगों के साथ बहन जी ने खूब दिया ना।
ना, हमने भी तो बहन जी का साथ दिया, जब से हमारी वोट बनी है जब तक बहन जी को ही देते आए, चाहे हार हो जीत, तो उसमें कोई दिक्कत थोड़ी है। एक वो अपना सभासद भी खड़ी करती हैं तो उसको भी वोट हम उसी को देते हैं, बीएसपी को ही।
हम्म।
आ,
अब साथ छोड़ना मजबूरी हो गई, टोटली बात यह है।
जी, अब तो मजबूरी हो गई है।
अच्छा, भीम आर्मी जो है, अब उन पर तमाम सवाल खड़े होते हैं, जैसे आकाश आनंद थे जो आए थे बीएसपी से, कि वो तो युवा पर मुकदमे करवा देता है, लड़वाता है, झगड़वाता है।
जी हाँ।
तो बहन जी ने तो कभी नहीं किया।
वो बाद में देखी जाएगी, वो बाद में देखी जाएगी जैसा होगा। अब जो जो सुर्खियों में है उसके साथ तो रहना पड़ेगा भाई साहब।
मतलब माहौल के अकॉर्डिंग आप पाला बदल रहे हैं,
बिल्कुल माहौल के अकॉर्डिंग बदलेंगे,
चाहे मुकदमे भी हो जाए।
कुछ हो जाए चाहे।
हम्म,
भाई भीम आर्मी, हम बाबा साहब को नहीं छोड़ सकते।
हम्म,
बाबा साहब को पहले हम Mayawati जी के साथ देखते थे, अब हम दूसरी पार्टी को देखेंगे।
हम्म।
वो कि डीपी मौर्य है।
एडवोकेट साहब, मुझे आप एक बात बताइए, जब भी मैं इस जगह चौपाल में आता हूँ तो मुझे हर बार कुछ नई बात पता चलती है। अब जैसे इन्होंने कहा कि अभी तो कंफ्यूज हैं ये लोग, अब आप मुझे बताइए, आप लोकसभा चुनाव हुए, अस्सी लोकसभा सीटों में से बहन जी की एक सीट भी नहीं है, दुख तो हुआ होगा काफ़ी।
देखिए, मैं एक बात बोलना चाहूँगा बहन कुमारी Mayawati जी के बारे में कि मुझे जाते देख किनारे पे मकामत बना लेना, समंदर हूँ लौट के आऊँगा। तो बहन कुमारी Mayawati अथाह समुंदर हैं, लौट के ज़रूर आएंगी और एक दिन बीएसपी दोबारा खड़ी होगी। मेरा मानना यह है कि ये जो लोकसभा चुनाव हुए हैं, इसमें मेहनत की जीत हुई है, इसमें हिम्मत की जीत हुई है, इसमें जज्बे की जीत हुई है। जिस भी पार्टी ने मेहनत की है, जिस भी पार्टी ने रोड पे उतर के लोगों से मिलने की कोशिश की है, लोगों का दुख जानने की कोशिश की है, लोगों से मिलने की जो है कोशिश की है, उसकी जीत हुई है। ये मैं मानता हूँ कि बीएसपी पार्टी इतनी एक्टिव इस क्या नाम जो है चुनाव लोकसभा में इतनी एक्टिव नहीं थी जितनी उनको होना चाहिए था। हमारी बार बार एक ही पीड़ा है कि बहन कुमारी Mayawati केवल ट्वीट करती हैं और एरोप्लेन से उतरकर कहीं अपने मंच पे आ जाती हैं और लगभग लगभग उत्तर प्रदेश में 80 सीटें थी और उन्होंने अगर 80 सीटों पर भी अपनी बाइट दी होती, उतरकर रोड शो किया होता, तो जन सैलाब आज उनके साथ था। और मैं ये समझता हूँ कि लगभग लगभग 80 में से 40 सीटें बहन जी को मिल सकती थी।
अब आप मुझे एक बात बताइए, मिल सकती थी, आपने तमाम कारण भी बताए हैं, उन कारणों के पीछे जो कहानी है, हालांकि मीडिया में तो सुर्खियों में तो बहुत कुछ चलता है कि बहन जी का गठजोड़ है, बहन जी बीजेपी को सपोर्ट करे, लेकिन कुछ लोगों के मन में ये भी बात है कि बहन जी भाजपा की बी टीम बन गई हैं, वो भाजपा को अंदर खाने सपोर्ट कर रही हैं। अभी कुछ जगह अभी आपने देखा जब लोकसभा चुनाव के परिणाम आए, ध्रुव राठी एक यूट्यूबर हैं, या तमाम लोगों ने भी कहा है कि अगर बहन जी चुनाव नहीं लड़ती या इंडिया गठबंधन के साथ होती तो शायद इंडिया गठबंधन आज देश में अपनी सरकार बना चुके होते।
देखिए, बहन जी की जो राजनीति है, मैं ये समझता हूँ और पार्टियों से बिल्कुल अथक है। बहन जी बहुत साफ़ सुथरी राजनीति करती हैं, बहन जी कानून में आस्था रखती हैं, संविधान में आस्था रखती हैं।
बहन जी लगातार रैली भी करी है, छब्बीस रैली के आसपास करी हैं, लेकिन उस तरीके जो चुनाव में जो एक एक्टिव होना चाहिए, या जैसे हम आकाश आनंद की बात करें, आकाश आनंद जब बीएसपी में आए तो तमाम रैलियाँ करी, और आज के टाइम में मुझे ऐसा लगता है या तमाम लोगों को ऐसा लगता है कि आज के टाइम में एग्रेशन की राजनीति है, आज के टाइम में राजनीति का तरीका बदल चुका है। आप उस बात से सहमत हैं?
जी बिल्कुल, ये राजनीति की जो जो ये दौर चल रहा है सन 2024 में, ये राजनीति का दौर ऐसा है कि इसमें जो जितना एक्टिव होगा, जितना एग्रेसिव होगा, जितना मेहनती होगा, जितना लोगों से मिलेगा, वो उतना सीटें पाएगा और उतने लोगों के दिल में जगह बनाने का प्रयास करेगा। सही बात तो ये है कि बहन जी इस सन 2024 लोकसभा चुनाव में इतनी एक्टिव नहीं थी और ना ही बहन जी का बहुत अच्छा कैडर था। जो बहन जी बीएसपी पार्टी जो चला रही हैं, जो एक मिशन चला रही हैं, इसके जो छुट भैया नेता हैं वो आ, अभी मैं बताऊं, हमारे यहाँ लोकसभा चुनाव में हमारे यहाँ पहली बात तो ये कि जो लोकसभा प्रत्याशी थे उनका नाम था हाँ पुंडीर साहब, उनका नाम पुंडीर साहब था।
पुंडीर साहब, नंदकिशोर पुंडीर साहब।
हमने अपनी इसी अंबेडकर भवन पर, अंबेडकर चौपाल पर, जो आप एक बार ये दिखा दीजिए, टूटी फूटी जो चौपाल है हमारी अंबेडकर भवन की, इस अंबेडकर चौपाल पर उनका बहुत भव्य स्वागत किया था और उन्हें हमने जीत का आश्वासन दिया था। हमने उनसे कहा था कि आप कम से कम पसौंडा से तो नहीं हारेंगे, पसौंडा से आपको जीत मिलेगी, बस बशर्ते कि आप कम से कम समाज की पीड़ा को समझें, समाज की पीड़ा को देखें। हमने उनसे अपने शब्दों में कुछ नहीं कहा, सिर्फ हमने अपनी चौपाल का उन्होंने दायरा दिखाया कि हमारी चौपाल का ये दायरा है, हम विश्वास दिलाते हैं आपको कि हम आपको यहाँ से जीत करके भिजवाएंगे। ये जो उनका साथ कैडर था, जो उनको चुनाव लड़ा रहा था, मुझे लगता है कि उनकी इतनी कमी रही है कि पुंडीर को यहाँ से हराने में उनका जो जो चुनाव टीम थी वो मुझे लगता है कि वो अच्छी नहीं थी, क्योंकि जिस दिन चुनाव था उस दिन मैं और एक मेरे साथी हैं डॉक्टर कालू सिंह जाटव, हम बीएसपी के लिए काम करते हैं लेकिन बीएसपी पार्टी के मेंबर नहीं हैं, जो सही बात है। हम बहुचिंतक लोग हैं, बीएसपी पार्टी से जुड़े हुए हैं, मेंबर नहीं हैं। हमने उनका बस्ता संभाला, हम पूरे दिन बस्ते पे रहे, हमने पानी अपने पैसों से पिया, चाय अपने पैसों से पी, चाय अपने पड़ोसियों की पी, सबकी वोट बना बना करके दी। हम सुबह सात बजे बैठे और शाम को सात सात बजे तक ही हम अपने बस्ते पर बैठे रहे। बीएसपी का कोई नेता, बीएसपी पार्टी का कोई कार्यकर्ता, बीएसपी टीम चुनाव लड़ाने वाली टीम का कोई भी मेंबर हमारे पास तक नहीं आया कि बस्ता कहाँ लगा है, कैसे लगा है, क्यों लगा है, कौन बैठा है, कौन नहीं बैठा है।
ये सिचुएशन थी। तो जगह जगह बीएसपी जो हारी है वो अपने करतूतों के कारण हारी है। उनकी टीम अच्छी नहीं थी, उनका कैडर अच्छा नहीं था, उनकी सोच अच्छी नहीं थी।
जब आकाश आनंद राजनीति में आए, सहमत थे आप आकाश आनंद की राजनीति से?
आकाश आनंद की राजनीति से सहमत था, चूँकि युवा था और बोलने की उनको इतनी स्वतंत्रता बहन जी ने दी नहीं। अगर स्वतंत्रता दी होती, लोगों में जोश खरोश आता, पार्टी से जुड़ते और पार्टी द्वारा स्टेबल होने का जो है स्टैंड रख।
उन पर मुकदमा भी हुआ
देखिए, राजनीति में कोई ऐसी पार्टी नहीं है जहां मुकदमे ना हो, और जिन पे मुकदमे ना हो तो मैं मानता हूं वो नेता ही नहीं।
और मुकदमे होने के बाद बहन जी ने उनको हटा भी दिया फिर पार्टी से।
देखिए बहन जी, मैंने बताया कि बहन जी एक लाइब्रेरी है, बहन जी को पढ़ने के लिए अंबेडकर को जानना पड़ेगा।
Chandrashekhar आज़ाद नगीना से जीते, लेकिन क्यों उनको आप लोग बहुजन के नेता मानने को तैयार नहीं हैं?
देखिए, हम ऐसा नहीं है कि उनको अपना नेता नहीं मानते हैं, वो हमारे भाई हैं। अगर हमारे समाज की, हमारे सोशल की लड़ाई लड़ते हैं तो उसमें कोई गुरेज भी हमें नहीं है। ऐसा नहीं है कि भाई हम उनको अपना नेता नहीं मानते, नेता हैं वो भी कहीं ना कहीं हमारे मन में हैं। ऐसा नहीं है कि भाई वो नेता नहीं है हमारे। सीधी सी बात है, देखिए राजनीति में चमकने के लिए लोगों के पास तो जाना पड़ेगा, लोगों के दुख दर्द को तो अपनाना पड़ेगा और लोगों के जो है जो भी पीड़ा है उनको अपने अंदर समेटना पड़ेगा। तो वो ही नेता है जो लोगों से मिलता है।
जैसे कि अभी आपने कहा कि Chandrashekhar आज़ाद समाज की लड़ाई लड़ते हैं, लेकिन आकाश आनंद कहते हैं कि समाज की लड़ाई लड़ते लड़ते युवा पर मुकदमे करवा देते हैं, उस बयान से सहमत हैं आप उनके?
देखिए, राजनीति में आरोप प्रत्यारोप चलते रहते हैं। मैं समझता हूं कि एक भी हिंदुस्तान में ऐसी पार्टी नहीं है जिसने अपने निचले स्तर के कार्यकर्ता पर मुकदमे ना लगवाए हों।
हाँ, मेरे एक सवाल आपसे ये भी है, जैसे मैं नगीना चुनाव में कवर करने गया था या अन्य जगह भी जाता हूँ, कुछ लोग सतीश मिश्रा पर आरोप लगाते हैं, जो बीएसपी की आज जो स्थिति है कहीं ना कहीं उसमें सतीश मिश्रा का रोल है, आप भी मानते हैं इस बात को?
मैं ये भी समझता हूं कि सतीश चंद्र मिश्रा ने अपनी वाइफ को लेकर के, अपने बेटे को लेकर के पूरा सहयोग बहन जी को दिया है। अगर उन्होंने ऐसा किया होता तो बहन जी ने बड़े-बड़े नेताओं को निकाल दिया, तो सतीश चंद्र मिश्रा कौन है?
हम्म, हम्म, हम्म।
तो सतीश चंद्र मिश्रा जी को क्यों नहीं निकालती बहन जी? अगर सतीश चंद्र मिश्रा जी ने कुछ ऐसा किया होता तो बहन जी उनको भी बाहर का रास्ता दिखा देती। जब वो अपने भतीजे को निकाल सकती हैं तो सतीश चंद्र मिश्रा उनके लिए कौन है?
क्या नाम है आपका?
नाम सुदेश कुमार।
सुदेश जी, मुझे आप एक बात बताइए, जिस तरीके से भी लोकसभा चुनाव हुए, बहन जी की जो पार्टी है बीएसपी, उसकी 80 लोकसभा सीटों में से एक भी लोकसभा सीट नहीं आई, दुख हुआ आपको इस बात का?
हाँ, दुख हुआ जी, दुख हुआ हमें बहुत।
किन किन कारणों पर दुख हुआ और क्यों क्यों दुख हुआ मुझे बताइए।
भाई कारण क्या, जो जी जो जी कार्यकर्ता हैं वो ही ठीक ना है, बस उनकी वजह से वोट ना मिल पाती है।
बहन जी को देखते हैं आप, पसंद करते हैं बहन जी को?
हाँ, बहन जी पसंद करते पार्टी अपनी।
पार्टी अपनी है आपकी, लेकिन मुझे आप एक बात बताइए, जिस तरीके से 80 सीटें नहीं, 80 में से एक भी सीटें नहीं आई हैं, कारण क्या लगता है?
तो जी भाई तो हमारी भाई तो हमारी कमी है सारी।
आपने बताया कार्यकर्ता ठीक नहीं है, और भी तो कारण होंगे।
भाई वोट तो अगर हम अगर सारे मिलकर वोट देंगे तो फिर क्यों ना सीट आएंगी।
आप लोग तो आज भी साथ हैं बहन जी के, मैं यहाँ की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं मेरठ, मुजफ्फरनगर, कानपुर, जहाँ भी समाज है, समाज का पूरा जो योगदान है वो बहन जी के साथ है, लेकिन बहन जी समाज के साथ है नहीं है आपके अनुसार?
हम तो साथ हाँ, साथ है, साथ साथ क्यों नहीं है।
Azad Samaj party का नाम सुना है?
हाँ जी।
कैसी पार्टी है वो?
वो देखो जी, हमने तो कभी ना तो अभी मिले ना अभी कभी देखे।
पूरे पसोंडा में Chandrashekhar आजाद के फोटो लगे पड़े हैं, जीत की हार्दिक बधाई, और आप नहीं जानते Chandrashekhar आजाद को?
अब जो है ऐसा है जो उनके साथ लग रहे हैं ना वो जीत के बधाई उन्होंने ही दी है बस, और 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 नहीं दी किसी ने नहीं, ना हम गए ना ना हमने देखा अभी तो Chandrashekhar आजाद, ना हमने पता लगी।
आप लोगों ने नहीं दी जीत की बधाई? यहाँ तो लड्डू, यहाँ तो लड्डू भी बटे थे अभी।
वो तो लड्डू फिर उनके भी बटे होंगे ना जो उसके कार्यकर्ता मैन है।
नहीं, बात कार्यकर्ता की नहीं है, समाज का कोई कोई इंसान अगर सांसद बन जाता है तो खुशी तो होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए?
नहीं, खुशी तो खैर होती है पर, पर लेकिन भाई जो अब हम तो अपनी पार्टी जुड़े हुए हैं तो हम तो अपनी पार्टी को जाना, हम दूसरे को क्या जाना है।
बहुजन समाज में अब दो गुट हो गए हैं, एक Chandrashekhar आजाद वाले गुट, एक बहन जी वाले गुट, ये तो मानते हैं?
हाँ जी, ये तो मानते हैं, दो वोट पे तो बटी गई हमारी सब, हमारी वोट पे बटी,
नुकसान फायदा किसे होगा?
फायदा तो उनको हो रहा है बीजेपी वाले को ही।
भाजपा वालों को। तो आप बीजेपी के नाम क्यों नहीं ले रहे खुल के?
<laughs> देखो जी, किसी का किसी के बारे में विरोध में कुछ नहीं कहना चाहिए, किसी के बारे में कुछ नहीं कहना।
हाँ। नहीं, विरोध मत देखो, जो विरोध मत करो, एक बोलने का तरीका भी तो है ना।
देखो ऐसा ना, देखो देखो जी सभी बढ़िया है, किसी के बारे में बुराई करने से कोई फ़ायदा नहीं।
बहुजन का नेता कौन आपके अनुसार, Chandrashekhar आजाद या Mayawati?
Mayawati.
क्या नाम है आपका?
तो सर
तुषार, आप युवा हैं, अभी जैसे मैं तमाम लोगों से बातचीत कर रहा हूँ, बहन जी उत्तर प्रदेश की चार बार की मुख्यमंत्री रही है, आज बीएसपी पार्टी की पूरे यूपी में एक भी लोकसभा सीट नहीं आई है। आप युवा हैं, आपने वोट डाला था, पहले मुझे आप बताइए वोट किसे डाला और क्यों डाला?
वोट मैंने हाथी पे डाला, Mayawati को डाला, क्योंकि जैसे मैंने बुजुर्गों को सुना है कि अच्छी पार्टी है, तो जैसे हमारे साथ बुजुर्ग चलेंगे ऐसे हम उनके साथ चलेंगे, हम उनके पीछे पीछे चलेंगे ना।
बुजुर्गों के पीछे चलना है बिल्कुल, लेकिन आप मुझे एक बात बताइए, जैसे चार बार की मुख्यमंत्री रही हैं, आज एक भी लोकसभा सीट नहीं है, समाज की ही है, दुख होता है इस बात का?
हाँ हाँ, दुख तो है, दुख तो है हमें।
कारण भी नजर आता है कुछ कारण क्या जैसे तमाम लोग कह रहे हैं कि पार्टियां मजबूत नहीं रही, कार्यकर्ता अच्छे नहीं रहे, कार्यकर्ता एक्टिव नहीं है।
हाँ, का, सारी गलती तो कार्यकर्ता की है ना, कार्यकर्ता ने कुछ ना कुछ, Mayawati ने कुछ नहीं करा, वो रोड पे नहीं उतरी, ना इन्होंने कोई एक भी मीटिंग करी, ना ही कुछ रोड शो करा।
मतलब आप लोग आज भी बहन जी के साथ हैं, लेकिन कहीं ना कहीं बहन जी आप लोगों के साथ नहीं दिखाई दे रही हैं।
हाँ। हाँ, वो साथ नहीं दिखाई दे रहे हैं। हम बहन जी के साथ हैं, शुरू से है, शुरू रहेंगे, एंड तक रहेंगे।
जैसे उन्होंने कहा कि चाहे पेड़ को खड़ा कर दे, पेड़ को वोट देंगे।
हाँ, वो पेड़ को वोट देंगे हम तो। जहाँ
अब जैसे मैं लोगों से बातचीत कर रहा हूँ, अब एक बात बताइए, Azad Samaj party का नाम सुना है?
हाँ, आज़ाद पार्टी सुनाए। हाँ,
आप मुझे एक बात बताइए, चुनाव हुए, नगीना से Chandrashekhar आजाद जीते, अब बहुजन में दो गुट हो गए, एक Chandrashekhar आजाद वाले और एक बहन कुमारी Mayawati वाले, दोनों में से बेहतर कौन है मुझे बताइए।
मैं Mayawati है बेहतर।
Chandrashekhar के बारे में क्या क्या सुनते हैं आप?
Chandrashekhar तो खाली वोट काटने के लिए, Chandrashekhar अच्छा आदमी नहीं है।
अच्छा आदमी नहीं है?
नहीं।
जैसे तमाम लोग कहते हैं कि वो बी टीम है, भाजपा ने खड़ा किया है, क्योंकि देखिए मैं कहाँ कहता हूँ, मुझे तमाम लोगों ने बताया है कि जब भी कहीं आपने देखा होगा Chandrashekhar आजाद जो है बीजेपी पर हमेशा खुला बोलते हैं। आज के टाइम में किसी नेता में इतनी हिम्मत है?
नहीं, हिम्मत तो नहीं है वहाँ, वो बीजेपी के बारे में खुला बोलते हैं। हाँ
बहन जी नहीं बोलती हैं खुल के,
नहीं, बहन जी नहीं बोल पाते खुल के।
कारण क्या नजर आता है? ये भी एक कारण है।
हाँ कारण है ये भी भाई, वो है वो युवा आदमी, वो युवा है, सही है, वो समाज के लिए सही कर रहा है, बस है तो हमारी बिरादरी का ही है, तो हमारा ही आदमी हो, कोई नहीं, जब सही कर रहा है तो सही है, उसके साथ भी चल देंगे हम तो।
मतलब पाला बदल लेंगे।
नहीं पाला नहीं जाएंगे तो हाथी पे ही हम।
तो आपने कहा साथ चल देंगे, साथ चलने का मतलब क्या है?
नहीं, बस पास से खड़े होंगे तो जब चलेंगे उनके साथ, ऐसे थोड़ी चल देंगे।
अब वो तो यार कई बार कह चुके हैं कि बहन जी मुझे अपनी पार्टी में मिला लो, बहन जी मिलाने को तैयार नहीं है उनको।
कुछ कमी दिखाई दी होगी उनको।
ये आकाश आनंद का नाम सुना है?
आकाश आनंद का नहीं, मैंने नहीं सुना। हाँ भतीजा, हाँ सुना है, हाँ
उन्होंने कहा था कि Chandrashekhar तो युवाओं पे मुकदमे करवाता है, उनको बरगलाता है। सहमत हैं आप उस बात से?
हाँ सहमत है, करवाया होगा मुकदमा जब भी उन्होंने कहा होगा, ऐसी कोई कह देगा कुछ।
तो बहुजन का नेता कौन फिर?
बोधनगर Mayawati,
और Chandrashekhar आजाद कौन है फिर?
Chandrashekhar को हम नहीं जानते,
Chandrashekhar आजाद को आप नहीं जानते हैं, ये नेता के रूप में नहीं जानते हैं,
नहीं हमें नहीं पता Chandrashekhar, नहीं नेता के रूप में हम नहीं जानते।
सिर्फ बहन जी को जानते हैं।
हाँ बहन जी को जानते हैं।